Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, मैंने कल ही आप लोगों को बता दिया था, अलर्ट कर दिया था, सजेस्ट भी कर दिया था कि इसके अंदर रिवर्सल आ चुका है, बस आप ठहरे रहिए, इसके अंदर एग्जिट लेवल ले लीजिए। मैंने आपको बता भी दिया था। आज देख सकते हैं स्टॉक मार्केट के अंदर इसके अंदर इस स्टॉक के अंदर कितनी बड़ी गिरावट आ गई है। वो कल ही मैंने आप लोगों को एनालिसिस करके बता दिया था। जो गैप अप में इसने ओपन करके जो एक दिन में जो रिटर्न्स दिए इसने, वो रिटर्न्स आज के दिन ले चुका है दोस्तों। और हम लोग को बस इसने प्रॉफिट दिया है पचास या साठ रुपए के पास, यानी फिफ्टी या सिक्सटी रुपीज़ के पास। मैंने आपको कल ही एनालिसिस करके बता दिया है। आपने मेरा आपने मेरा कल का वीडियो नहीं देखा है तो जाइए देखिए, समझिए। मैंने जो जो टारगेट दिए थे, डाउन ट्रेंड टारगेट भी दिया था, अप ट्रेंड टारगेट भी दिया था, पर पूरा का पूरा डाउन ट्रेंड जा चुका है दोस्तों ये स्टॉक। आप चाहे तो पेपर वर्क करिए, पेपर वर्क करके देखिए वो टारगेट्स आज अचीव हुए हैं नहीं हुए हैं। अगर आपने कल मेरा वीडियो देखा भी होगा तो आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा हुआ होगा दोस्तों। आगे बढ़ जाता हूँ वीडियो के अंदर। आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, मेरा telegram channel ज्वाइन करें for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों, इसके अंदर जो रिवर्सल आ गया है, ज़्यादातर लोगों को माइंड में यही फिर रहा होगा कि क्या हम इसके अंदर एग्जिट लें, क्या हम होल्ड करके चलिए। दोस्तों, आप कुछ भी टेंशन मत लीजिए, कल ही मैंने आपको बता दिया है। आपका टेंशन, आपका डरा, आप कितना भी डर रहे हैं पूरा मुझे दीजिए, मैं ले लूँगा। आप लोगों का टेंशन स्ट्रेस पूरा मैं ले लूँगा दोस्तों। आपको बस टारगेट्स लेवल्स बता दूंगा, बस आप उस पर ही चलिए, आपका टेंशन स्ट्रेस पूरा मुझे दे दीजिए। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, इसके अंदर कुछ नए लेवल्स निकल के आए हैं, टारगेट्स निकल के आए हैं, उस पर बेस करके चलिए, आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा होगा ही होगा। देखिए मैंने आपको कल ही बता दिया था इसके अंदर रिवर्सल आएगा, बहुत बड़ा रिवर्सल आएगा, अलर्ट कर दिया था, सजेशन भी दे दिया था कि बस आप इसके अंदर बाई मत करिए, क्योंकि जब कौन कौन बाई कर चुके हैं एग्जिट करिए। मैंने आपको ये भी बता दिया था कल के वीडियो के अंदर, आप चाहे तो जाके कल का वीडियो, परसों का वीडियो भी देख सकते हैं, क्योंकि मैं इसके अंदर रेगुलर वीडियो बना रहा हूँ ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स के लिए, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो इन्वेस्टर है, जो ट्रेडर है, पैनिक में आ रही हैं, वो पैनिक पूरा मैं दूर कर दूंगा दोस्तों आप लोगों का। देखिए इसके अंदर जो मूवमेंट बन चुका था, 550 का मूवमेंट बन चुका था, वो अनएक्सपेक्टेबल था, यानी इधर ओपनिंग होगा, ज़्यादातर लोग नहीं सोच रहे थे, बस बस बाइंग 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 कर रहे थे। ये स्टॉक इतना बड़ा रिवर्सल ले लिया है, बस लो बना दिया है 475.25 पैसा, यानी पूरा सेवेंटी फोर पॉइंट सेवेंटी फाइव पैसे का रिवर्सल है दोस्तों इस स्टॉक के अंदर। फिर भी इसने आके रुका है 485.00 पैसा। जो लोग मुझे मेल कर रहे हैं सर सजेस्ट करिए, उन लोगों का आंसर भी मैं इसके अंदर दे दूंगा, एंट्री और एग्जिट लेवल भी बता दूंगा, क्योंकि इसके अंदर क्लैरिटी आ चुकी है इस स्टॉक के अंदर।
देखिए जिसको जिसको कंपनी को कितना पैसा होना चाहिए था वो तो इकट्ठा कर चुका है कंपनी आप लोगों का लेके। फिर भी अब ज़्यादातर लोग क्या कर रहे हैं, स्टॉक यहाँ से नीचे जाएगा नीचे जाएगा, बस नीचे जाएगा सोचते हुए क्या कर रहे हैं, एग्जिट हो रहे हैं। बस मैं आपको एक ही सजेशन दे रहा हूँ, एग्जिट मत होइए, एग्जिट मत होइए, क्योंकि जब तक प्रोडक्शन प्रोसेस सेलिंग पूरा स्टार्ट नहीं होगा कंपनी के अंदर, जब तक ये स्टॉक एक मूवमेंट पे चलेगा उसके बाद रिटर्न्स देगा दोस्तों आप लोगों को। वो रिटर्न्स क्या होंगे आपको आगे चल के वीडियो में बता दूंगा, और स्टॉक्स के अंदर कैसा नुकसान नहीं हुए और स्टॉक मार्केट के अंदर कैसा सर्वाइव होना चाहिए आप लोगों को, नो लॉस स्ट्रेटेजी क्या है वो आपको वीडियो के अंत तक बता दूंगा दोस्तों। टारगेट्स के बाद आप स्किप मत करिए, आप अच्छा ध्यान से सुनिए, आप लोगों को बहुत बड़ा इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है आज के वीडियो के अंदर। चलिए दोस्तों आगे बढ़ जाता हूँ। अरे दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना ही भूल गया, वो चीज़ है दोस्तों 23 जून 2020 आज का डे है ट्यूसडे। ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स का क्लोजिंग प्राइस है 485.00 पैसा के पास। आज इसने डे हाई बनाया है 550.00 पैसा एंड डे लो है 475.25 पैसा। हाँ दोस्तों यही भूल गया था, बता चुका हूँ, बहुत रिलैक्सेशन हो रहा है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों। सिंपल चार्ट है, ज़्यादा दिन का भी नहीं है, पूरा एक महीने के अंदर अंदर का चार्ट है दोस्तों। मैं आपको पैनिक में नहीं ला रहा हूँ, ये बात बोल के आप पैनिक में आ जाएंगे, स्टॉक को एग्जिट करने की कोशिश करेंगे। मत करिए, मत करिए, मत करिए। कल मैंने आपको एक छोटी सी चीज़ बता दी कि इसने जो ये ओपनिंग किया है गैप अप में, इसको क्लोज करने की कोशिश करेगा, मैंने आपको बता दिया था। आप देखे होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा, नहीं देखे होंगे तो आप जाइए पूरा वीडियो मत देखिए, चार्ट एनालिसिस से ही देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए इसको तो क्लोज करने की कोशिश करेगा, but slowly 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 close करेगा दोस्तों, एक ही दम ऐसा फटाक से क्लोज नहीं करेगा, क्योंकि इसके अंदर मूवमेंट बनने वाला है, स्लोली स्लोली मूवमेंट बनने वाला है। इसके अंदर टारगेट्स आ चुके हैं, लेवल्स आ चुके हैं, वो है दोस्तों अगर कल के दिन ये 460 470 के बीच में ट्रेंड होते हुए ब्रेक करेगा तो हम लोगों को ये 430 440 लेवल्स को जाते हुए दिखेगा, जिधर इसने गैप अप ओपनिंग करके इस वैल्यू के अंदर ट्रेड नहीं किया है। तो इधर तो कोशिश करेगा दोस्तों, अगर नीचे जाते नहीं हुए, अगर ऊपर ही ट्रेंड मारता हुआ दिखा तो इसके अंदर हम लोगों को लेवल्स फिर से 530 540 के लेवल्स पक्का है दोस्तों। दोस्तों मैं हवा में कभी भी नहीं फेंकता हूँ, बड़े-बड़े बातें भी नहीं करता हूँ, छोटी सी बात करता हूँ, टारगेट्स बड़े से देता हूँ जो पूरे के पूरे अचीव हो जाते हैं। आप चाहे तो मेरा IndusInd bank, Tata Motors, Axis bank, Bandhan bank, Indian Bulls housing finance, चाहे आप ग्लेनमार्क भी देख लीजिए, जो मैं आपको टारगेट दे चुका हूँ, पूरे महीने से बताते आता हूँ दोस्तों आप लोगों को, पूरे के पूरे 100 या 80 रुपीज़ का प्रॉफिट देता हूँ आप लोगों को। देखिए आप बस टारगेट्स पे चलिए, जब मैं आपको एंट्री बताता हूँ एंट्री कर लीजिए, एग्जिट बताता हूँ एग्जिट हो जाइए, आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा होगा। दोस्तों आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, ये पूरा चार्ट 50 मिनट्स इंट्राडे है नहीं है दोस्तों, ये वन डे कैंडल चार्ट है, क्योंकि ग्लेनमार्क फार्मा पे 50 मिनट्स का कैंडल चार्ट देखने से कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि इसके अंदर जो मूवमेंट जो कैंडल बढ़ रहे हैं बहुत रेयरली कैंडल्स बढ़ रहे हैं, जो अभी तक स्टॉक मार्केट में नहीं देखा गया है, क्योंकि इसके अंदर जो कोविड नाइन्टीन का जो फर्स्ट सेकेंड स्टेज के अंदर जो क्योर होता है वो वैक्सीन इसने बनाई है। ये न्यूज़ की वजह से इसके अंदर मूवमेंट आ चुका है, पर वो वैक्सीन रिलीज़ कब होगा? जब उसका प्रोडक्शन होगा। ज़्यादातर पूरे वर्ल्ड वाइड चाहिए दोस्तों, वो पूरे लोगों को ये हेल्प लेगा, सजेशन लेगा, उसके बाद सेलिंग करेगा, इसका प्रोडक्शन होगा, जब भी इसके अंदर फिर से मूवमेंट आता हुआ दिखेगा सिक्स हंड्रेड सेवन हंड्रेड का। देखिए दोस्तों, मैं सिक्स सेवन हंड्रेड ऐसे ही नहीं फेंक रहा हूँ, बस आपको सजेशन दे रहा हूँ कि ये लेवल्स आएंगे अगर इसके अंदर सेलिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गया तो कंपनी के अंदर। अभी तो बस प्रोडक्शन ही है, प्रोडक्शन है, जब तक ये क्या करेगा ऐसा मूवमेंट लेके जाएगा। देखिए ऐसा मूवमेंट फिर से देखने को मिलेगा एक या डेढ़ महीने के लिए। उसके बाद इसके अंदर स्टॉक के अंदर अगर ये क्लोजिंग करने की कोशिश करेगा तो अभी आप, आप कहीं भी बड़ी बाई कर चुके हैं 520, 530 लेवल्स के पास, आप पैनिक में आके स्टॉक को सेल मत कीजिए। किधर भी गया 320, 360, 340 लेवल्स पे भी गया तो आप क्या करिए, पैनिक मत होइए, रीबाई करिए, रीबाई करिए, रीबाई यानी बाई करते जाइए। आप कितना भी बाई कर चुके हैं उसका 25% उस आप पूरा मिला के फिर 25% पूरा मिला के 25% बाई करते जाइए। इसके अंदर अच्छे से अच्छे रिटर्न्स आएंगे ही आएंगे, क्योंकि आज के दिन ज़्यादातर लोग क्या करे होंगे, पैनिक में आके स्टॉक को सेल कर चुके होंगे दोस्तों। जो कर चुके हैं वो गया है, आप फिर से रीबाई करना चाहते हैं, री एंट्री लेना चाहते हैं तो 470 या 440 के लेवल के बीच में लीजिए। इसके अंदर अच्छे से अच्छे रिटर्न्स फिर से आएंगे आप लोगों के लिए। देखिए बस आप क्या करिए, स्टॉक मार्केट के अंदर ठहरिए, आप किधर भी बाई कर चुके हैं बस ठहरिए ठहरिए ठहरिए। एंट्री होगा दोस्तों आपका 440 470 लेवल के बीच में एंट्री होगा। अगर ये स्टॉक 440, 460, 470 के लेवल के 440 तो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है, मैं आपको बता रहा हूँ 440 स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है, क्योंकि इसने जो गैप अप ओपनिंग किया था उसको तो क्लोज करने की कोशिश करेगा, मैं अपने हर वीडियो में बता रहा हूँ। इसने तो आज के दिन तो कोशिश नहीं की, पर आगे चल के तो थोड़ी बहुत कोशिश करेगा, उसके बाद इसके अंदर रिटर्न्स आएंगे दोस्तों 470 480 लेवल्स के। आप सोच रहे हैं अभी तो 480 लेवल्स के पास ट्रेड कर रहा है, नहीं दोस्तों, अगर इधर से नीचे गिरेगा तो ये लेवल्स पे जाके फिर 480 470 ट्रेड करते हुए 540 560 लेवल्स देगा ही देगा। देखिए दोस्तों बस आप टारगेट्स माइंड में रख लिए, जो मैं आपको ओरली बता रहा हूँ, आप पेपर वर्क करना चाहे तो पेपर वर्क करिए, आपको अच्छे से अच्छे, आप कंफ्यूज मत होइए। मैं आपको जो टारगेट्स दे रहा हूँ मैं आपको आगे चल के भी टारगेट्स देता रहूँगा, वीडियोस अपलोड करता रहूँगा, आपको अप टू डेट रहता रहूँगा दोस्तों मेरे वीडियोस के अंदर। अभी के लिए तो मैं आगे बढ़ जाता हूँ टारगेट्स की तरफ, जो कल के दिन होने वाले हैं वो आज के वीडियो के अंदर आपको दे दूंगा, बाइंग टारगेट भी दे दूंगा, सेलिंग टारगेट भी दे दूंगा। आपको स्टार्टिंग वीडियो में मैं बता चुका हूं कि आपको मैं नो लॉस स्ट्रैटेजी भी बता दूंगा, वो आगे चल के बता दूंगा दोस्तों। तो चलिए, ये मेरा telegram channel है, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए लिंक को हिट कर लीजिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए।
दोस्तों कल मैंने आपको सेलिंग या बाइंग साइड पे टारगेट दिए था, वो तो आज के दिन सेलिंग साइड पे ही अचीव हो चुके हैं। दोस्तों आपको टारगेट्स में जाने से पहले एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ, वो है दोस्तों no loss strategy. Stock market में लॉस नहीं होते हुए कैसे सर्वाइव करें वो आपको स्ट्रैटेजी बता दूंगा वीडियो के अंत तक। उससे पहले ये छोटा सा टारगेट है दोस्तों, टारगेट जल्दी से जल्दी निपटा देता हूँ क्योंकि आपका टाइम भी वैल्यूएबल है, मेरा टाइम भी वैल्यूएबल है, लाइक पूरे वर्ल्ड के अंदर सबका टाइम भी वैल्यूएबल है। दोस्तों मैं आपको टाइम वेस्ट नहीं होने दूंगा, जल्दी से जल्दी निपटा दूंगा, स्किप मत करिए, बस आप ऑब्जर्व करिए कि टारगेट्स के अंदर भी कुछ लेवल्स होते हैं। देखिए आज का दिन है 23 जून 2020, आज का डे है ट्यूसडे। ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स का क्लोजिंग प्राइस है 485। देखिए ये मैं टारगेट्स निकाला हूँ आपके लिए 24 जून 2020 वेडनेसडे के लिए, वो होगा कल। दोस्तों मेरा बाइंग साइड पे एक्सपेक्टेड प्राइस है 488, कल इधर अपर ट्रेंड टारगेट के लिए 488 है दोस्तों। कल इधर ओपनिंग हुआ, अगर नीचे कहीं भी ओपनिंग हो के ये लेवल्स के पास जाते हुए दिखा तो आप क्या करिए, बाइंग साइड ले लीजिए। बाइंग साइड का पहला टारगेट होगा 491, सेकंड टारगेट होगा 494, स्टॉप लॉस के साथ चलिए 481 के पास। और मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस है डाउन ट्रेंड यानी सेलिंग साइड के लिए 481, 481 के पास जाता हुआ दिखा। कल अगर 481 के पास ओपनिंग हुआ तो पहला टारगेट ले लीजिए 478, सेकंड टारगेट होगा 475, स्टॉप लॉस के साथ चलिए 488 के पास, क्योंकि इसके अंदर जो मूवमेंट बनने वाला है वो मैं चार्ट एनालिसिस पे करके मूवमेंट निकाला हूँ। दोस्तों बाइंग साइड जाएगा तो भी टारगेट अचीव हो जाएंगे, सेलिंग साइड जाएगा तो भी टारगेट अचीव हो जाएंगे। अब आ जाता हूँ नो लॉस स्ट्रैटेजी के ऊपर। नो लॉस स्ट्रेटेजी ऐसे होता है दोस्तों, कल आप कितना भी क्वांटिटी बाई कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, आपके हिसाब से 100% है वो, यानी आप 10 बाई कर रहे हैं, 20 बाई कर रहे हैं, 30 बाई कर रहे हैं, 100 भी बाई कर रहे हैं, तो आपके हिसाब से वो 100% क्वांटिटी हो गया। आप क्या करिए, पहले टारगेट पे 75% लगा लीजिए क्वांटिटी, सेकंड टारगेट पे क्या करिए 25% लगा लीजिए। इधर क्या होगा, अगर पहला टारगेट अचीव हो चुका है तो आपको 75% का तो प्रॉफिट होगा ही होगा। अब सेकंड टारगेट पे आप 25% भी आपको क्वांटिटी पे अचीव हो चुका है तो आपको पूरा 125% का प्रॉफिट होगा दोस्तों। अगर ये सेकंड टारगेट अचीव नहीं होते, रिटर्न आ चुका है, तो आप वो 25% को पहले टारगेट पे लगा ले सकते हैं, आपको पूरा का पूरा प्रॉफिट होगा 100% का। आप चाहते हैं, आप टेस्ट करना चाहते हैं कि वो 25% सेकंड टारगेट पे नहीं लगाना चाहते, कितना ऊपर जाएगा तो कितना प्रॉफिट होगा, कितना नीचे जाएगा तो कितना हम लोग को नुकसान होगा, आप देखना चाहते हैं तो भी आपको मैं रैंडमली बता सकता हूँ, 50% से लेके 75% के अंदर प्रॉफिट होगा ही होगा दोस्तों। देखिए स्टॉक मार्केट के अंदर ज़्यादातर लोग पैसे कैसा गंवाते हैं, देखिए मैं समझाता हूँ आपको। बाई करते हैं, सेल कर देते हैं और छोड़ देते हैं, शाम तक क्या होगा देखा जाएगा। और ऐसा मत करिए, वैसा करने से आपको देखते देखते दो हफ्ते के अंदर कैपिटल ख़त्म हो जाएगा, देखते देखते आप नुकसान होते रहेंगे। बस स्टॉक मार्केट में ऐसे ही नुकसान होते हैं। देखिए आप, आप तो बहुत अच्छे हैं दोस्तों, आप ऐसा काम नहीं करेंगे मुझे पता है। बस आप क्या करिए, बाई कर रहे हैं, सेलिंग कर रहे हैं, टारगेट लगा लीजिए, स्टॉप लॉस लगा लीजिए, आपको टारगेट्स अच्छे होंगे तो भी थोड़ा सा मुनाफा होगा, स्टॉप लॉस अचीव हो गया तो भी आपको छोटा सा नुकसान होगा, पर आप पूरा तो कैपिटल गंवा नहीं देंगे, क्योंकि कैपिटल रहना ही दोस्तों स्टॉक मार्केट के अंदर इंट्राडे करने के लिए। आप स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करके चलिए, नो लॉस स्ट्रैटेजी, आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा होगा दोस्तों, अच्छे से अच्छे रिटर्न्स आते रहेंगे, आपका कैपिटल भी ख़त्म नहीं होगा, आप स्टॉक मार्केट में सर्वाइव कर सकेंगे दोस्तों। आज के दिन मेरे तरफ से इतना ही है, धन्यवाद। Thank you for watching my video.